दोस्तों, RAS Study Circle में आपका स्वागत है। एक जो प्रश्न आजकल जो ग्रामीण पृष्ठभूमि के विद्यार्थी है उनके दिमाग में बार बार आता है कि हम लोग आरएस का एग्ज़ाम क्लियर कर सकते हैं या नहीं कर सकते, और हमें अगर हम कर सकते हैं तो कितना टाइम हम लोगों को लगेगा, क्या क्या समस्याएं हमारे सामने आती है, तो उन सब चीज़ों पर जो है एक डिस्कशन करने का प्रयास इस क्लास में किया गया है। तो देखिए आप लोग, वैसे तो जो भी आरएस वगैरह या सिविल सर्विसेज की तैयारी करते हैं वो अधिकतर जो है आपके मिडिल क्लास के लोग होते हैं या ग्रामीण पृष्ठभूमि के होते हैं, या आपके थोड़ा सा जो है मिडिल क्लास से थोड़ी सी स्थिति उनके ऊपर होती है, वही लोग इन सेवाओं में जाते हैं। जो बाकी जो हायर क्लास होती है आपके, वो लोग या तो एमबीए वगैरह करते हैं या उनके बच्चे विदेशों में पढ़ते हैं आपके, ठीक है ना, तो वो आईआईटी करते हैं, तो इनमें वो लोगों का उनका इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा है। तो इन सिविल सर्विसेज में तो मैक्सिमम जो लोग हैं वो आप लोग देखोगे, अभी अगर आप लोग ओटीएस में जो ट्रेनिंग आपके चल रही है उसमें भी आप देखोगे तो आपको मैक्सिमम लोग, मेजोरिटी में वही लोग मिलेंगे जो ग्रामीण पृष्ठभूमि से जुड़े हुए हैं, या तो डायरेक्ट रूप से या इनडायरेक्ट रूप से, यानी कि एक दो पीढ़ी में वो लोग वहीं से है और उनके संबंध आज भी ग्रामीण पृष्ठभूमि या गांव से आपको मिल जाएंगे। तो इसमें बिल्कुल घबराने वाली अब आपको ज़रूरत नहीं है कि अगर मैं ग्रामीण पृष्ठभूमि से हूँ तो मेरा इसमें सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। और भी कुछ और मुद्दे हैं जो इस क्लास में कवर करने का प्रयास आप लोगों के लिए मैंने किया है। तो अपन देखते हैं कि और क्या-क्या जो है आपके इश्यूज आते हैं। तो अगर आप लोग देखोगे तो पहले अपन पृष्ठभूमि के लेकर आपके देखते हैं कि किस तरीके से क्या चीज़ें होती है। तो आप देख पाओगे कि जहाँ पर भी आप लोगों के सामने चीज़ें आएगी, तो एक तो पूर्ण ग्रामीण पृष्ठभूमि के है जो बिल्कुल गांव से जिन्होंने पढ़ाई लिखाई अपनी वहीं पे की आपके, ठीक है ना। और उसमें भी दो तरह के बच्चे होते हैं, एक तो सरकारी विद्यालय में जो पढ़ाई करते हैं पूरी आपके, और एक जो प्राइवेट जो स्कूल है गाँव में खुली हुई है जहाँ पे इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई होती है, इसको इंग्लिश मीडियम मानते हैं लेकिन वहाँ पे सारा इंग्लिश टाइप का ही आपके कल्चर चलता है। तो इनमें ज़्यादा भेद नहीं होता है, देखते हैं वो। हाँ, कुछ जो ग्रामीण पृष्ठभूमि के बच्चे हैं वो शहरों में पढ़ते हैं, घर वाले उनको शहरों में जो अच्छी आपके स्कूल हैं उनमें पढ़ाते हैं कॉन्वेंट में, तो उनकी बात भी अपन उनको भी इसी में ही कवर करेंगे। तो जो पूर्ण ग्रामीण पृष्ठभूमि के विद्यार्थी है उनको अपन दो कैटेगरी में रख सकते हैं, एक तो सरकारी विद्यालय वाले और एक आपके निजी विद्यालय वाले। निजी में भी दो तरह के हैं आपके, एक तो जो गाँव में ही है निजी विद्यालय ग्रामीण क्षेत्रों में।
और एक जो है आपके कॉन्वेंट है जो आपके शहर में पढ़ाते हैं या उनके परिवार का कोई एक आध सदस्य रहता है बच्चों के साथ और उनकी शिक्षा की वहाँ पे व्यवस्था करते हैं। तो इस तरह की जो चीज़ें आजकल अपने को देखने को मिलती है। दूसरा होता है जो आपके सेमी रूरल है, अर्ध ग्रामीण। अर्ध ग्रामीण का ये मतलब हुआ, अर्ध ग्रामीण का मतलब कि वो लोग जैसे किसी के माता पिता में से किसी की जॉब लग गई तो वो लोग गांव को छोड़कर शहर में आ गए और उनके बच्चों ने सिटी में पढ़ाई की है। तो सिटी में भी दो तरह के स्कूल होते हैं आपके, एक तो बड़े जो नाम वाले नामी आपके स्कूल या कॉलेज होते हैं जो पूर्णतया कॉन्वेंट होते हैं, और एक वो होते हैं जो छोटे विद्यालय जहाँ पे इंग्लिश मीडियम में आपके चलते रहते हैं, हिंदी वगैरह इन सब की पढ़ाई होती है मिक्स टाइप की। तो इनमें ज़्यादा आपको फ़र्क नहीं लगता है, ठीक है ना। इन सबको एक जैसी समस्याओं का सम, आपके सामना करना पड़ता है। पढ़ाई में मान लीजिए इन लोगों को सामना नहीं करना पड़ेगा, या जो इंग्लिश वाला पेपर है उसमें सामना नहीं करना पड़ेगा तो हिंदी में करना पड़ता है इनको, ठीक है ना। फिर जनरल हिंदी में ये लोग मात खाते हैं और ये आपके बाकी है वो इंग्लिश में मात खाते हैं। बाकी जो सामाजिक रूप से जो दबाव है, जो भी आपकी परिस्थितियाँ है, वो सबको लगभग एक जैसी ही फेस करनी पड़ती है। तो हम इनके बारे में जो है इस क्लास में बात करेंगे आपके, ठीक है ना। अब आप लोगों ने जैसे देखा होगा कि कुछ जो विद्यार्थी है जिनका मीडियम इंग्लिश है, लेकिन वो न तो हिंदी के है ना इंग्लिश के है, ठीक है। क्लास हिंदी में करते हैं, लिखते इंग्लिश में है, कुछ ऐसे भी है, या कुछ ऐसे है जो आपके ट्वेल्थ तक जिनका मीडियम हिंदी था फिर इंग्लिश ले लिया, या पहले इंग्लिश था फिर हिंदी ले लिया, और इस तरह का कन्फ्यूजन जो है खूब सारा मार्केट में दिखाई देता है और वो कंफ्यूज रहते हैं कि मैं किस मीडियम क्या रखूं, आरएस में कौन सा रखूं। तो उन सब लोगों को एक ही सलाह है कि आप लोग जिस मीडियम में जहां आप लोगों को लगता है कि मुझे चीज़ें समझने में आसानी है और मैं अपनी भाषा को आसानी से लिख सकता हूं, उसी मीडियम आप लोगों को रखना चाहिए। आप लोगों को ये नहीं सोचना चाहिए कि आरएस में इंग्लिश में रखूँगा मीडियम तो मुझे ज़्यादा नंबर मिलेंगे, या अगर मैं हिंदी रखूँगा तो हिंदी वाले ज़्यादा सिलेक्शन। आपको इन दुविधाओं में नहीं पड़ना है। लगभग बराबर सिलेक्शन हो रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं आ रही आरएस परीक्षा में। हाँ, यूपीएससी में ज़रूर इंग्लिश मीडियम वालों को फ़ायदा मिल रहा है, लेकिन आरएस के परीक्षा में आप लोगों के मीडियम का ज़्यादा फर्क नहीं पड़ रहा है, ठीक है ना। आप जिस मीडियम में ज़्यादा आप कंफर्ट हो उसमें लिख सकते हो। हाँ, कई बार इंग्लिश मीडियम वालों को आप लोगों को लगता है कि उसने आंसर वैसा नहीं लिखा लेकिन दो नंबर ज़्यादा दे दिए, तो ये कुछ चीज़ें हो रही है, ठीक है ना। लेकिन उन चीज़ों पे आपको नहीं जाना है, क्योंकि वो दो नंबर ज़्यादा दे दिए लेकिन आपका मीडियम हिंदी और आपने इंग्लिश ले लिया और लिख ही नहीं पाए तो फिर आप नई समस्या में फंस जाओगे। तो उससे बेहतर यही होगा कि आपका जो मीडियम है जिसमें आपकी पूरी शिक्षा हुई है और जिसमें आप बिल्कुल जो आप अपना प्रेजेंटेशन बढ़िया तरीके से कर सकते हो, उसी मीडियम को आप लोगों को रखना चाहिए। आपको इन बाकी उलझनों में नहीं पड़ना चाहिए, ये बात आपको क्लियर रखनी है, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं, यानी कि अपन इन सारे स्टूडेंट को कवर करेंगे। अब इनके अलावा कौन बचते हैं? इनके अलावा वो स्टूडेंट बचते हैं जो मिडिल क्लास है और जो शहरों में ही रहे हैं, आपके मध्यम क्लास के लोग जो सिटी में ही रहे हैं, जो गांव से काफ़ी समय पहले कट ऑफ हो चुके हैं, तो उनको भी लगभग वैसी समस्या ही सामने करना करने को मिल रही है जो ग्रामीण पृष्ठभूमि के स्टूडेंट करते हैं। यहाँ पे ज़्यादा आपके फ़र्क नहीं आता है, ठीक है ना। और मैंने कहा ना कि बहुत ज़्यादा जो अपर क्लास है वो लोग वैसी तैयारी नहीं करते हैं आरएएस की, तो यूपीएससी की करेंगे या आपकी आईआईटी करेंगे या कैट एमबीए करेंगे या विदेशों में पढ़ने जाएंगे, बड़ी कंपनियों में काम करेंगे, वो आपके आरएएस में नहीं आएंगे, एसडीएम नहीं बनेंगे, ठीक है। ये बात बिल्कुल आप लोगों के समझ में आई गई होगी, ठीक है ना। हाँ, कोई बंदा यूएसए में भी पढ़ा हुआ है लेकिन आरएएस बन रहा है तो उसके माता पिता ग्रामीण पृष्ठभूमि के, वो उसको खींच के लाते हैं और तैयारी करवाते हैं, ऐसा ज़रूर हो सकता है। तो यहाँ पे जो आपके जिन चीज़ों की अगर अपन बात करेंगे तो उसमें देखो किस किस तरह के मुद्दे आते हैं। सबसे पहली जो समस्या आती है इन सभी स्टूडेंट को, चाहे वो ग्रामीण पृष्ठभूमि का हो, चाहे आपके अर्ध ग्रामीण पृष्ठभूमि का हो या सिटी में रहने वाला मिडिल क्लास स्टूडेंट हो, सबसे पहले आती है शैक्षणिक पृष्ठभूमि की मेरे कितने परसेंटेज है। तो वो आपके प्रतिशत देखता है सबसे पहले कि मेरे तो इतने ही प्रतिशत है और इतने प्रतिशत में सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। तो देखो प्रतिशत तो आप सभी देखोगे जो भी सिविल सर्विसेज में चाहे आईएएस में भी एग्ज़ाम क्वालिफाई करते हैं तो उनके प्रतिशत ज़्यादा नहीं होते हैं, 50 से 60 के बीच में ही होते हैं, और मेरे जैसों के तो और कम ही होते हैं आपके। और आपको मैक्सिमम लोग मिल जाएंगे जो कम वाले हैं या संघर्ष करके, ठीक है ना, बने आपके। कहीं मूवी भी आप लोग देखते हो, बारहवीं फेल है, ऐसी आई रही है, और ये हकीकत है, ठीक है ना, क्योंकि इसी तरह की पृष्ठभूमि के अधिकतर लोग आते हैं। तो यहाँ पे आपको इस तरह की चिंता नहीं करनी है, ठीक है। आप अभी क्या करते हो प्रेजेंट टाइम में, यानी कि वर्तमान समय का आप कैसे उपयोग करते हो, ठीक है ना, ये महत्व रखता है आपके। इस समय आप क्या कर रहे हो, कितना पढ़ रहे हो, पढ़ाई को लेकर आपका डेडिकेशन कितना है, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें यहाँ पे काम आती है। क्योंकि अगर आपके मान लीजिए कि आपने ग्रेजुएशन में पढ़े हो और आपके परसेंटेज बहुत ज़्यादा है, और ग्रेजुएशन में परसेंटेज कैसे बनते हैं अधिकतर जो जो इस पृष्ठभूमि के जो विद्यार्थी उनकी अपन बात कर रहे हैं, ठीक है ना, तो आप आपको ही पता है कि आप क्या पढ़ते हो लास्ट मोमेंट में परीक्षा में और प्रतिशत बना लेते हो, तो उससे आपको सब्जेक्ट की उन चीज़ों की समझ आए कोई ज़रूरी नहीं है। और प्रतियोगी परीक्षाओं वाला जो अप्रोच आप लोगों में डेवलप हो वो तो बिल्कुल ही आप बिल्कुल सोच ही नहीं सकते हो, तो वो तो आपको बाद में ही डेवलप करना पड़ता, कंपटीशन एग्जाम के बारे में आपको खुद को तैयार होना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें तो जो बाद, हाँ आपने अच्छे परसेंटेज रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आप में पढ़ने की प्रवृत्ति है तो वो आपके काम आ सकती है। लेकिन जिन्होंने पहले नहीं पढ़े हैं लेकिन बाद में उनमें भी प्रवृत्ति डेवलप हो जाती है। तो ऐसी कोई बड़ी अड़चन वाली बात नहीं है। तो उनको भी ऐसे दुखी नहीं होना है कि भाई हम पहले पढ़े नहीं, अब पढ़ पाएंगे कि नहीं पढ़ पाएंगे। जोश होगा तो आप ज़रूर कर लोगे वो चीज़ें, ठीक है। तो ये कहीं पर भी आड़े नहीं आती है कि आपके पहले आपने क्या किया। हाँ, वर्तमान में आप क्या कर रहे हो, कैसे पढ़ते हो, क्या पढ़ते हो, ठीक है, किस आपके गाइडेंस में आप तैयारी कर रहे हो, ये चीज़ें काफ़ी हद तक मायने रखती है। तो अगर किसी के मन में ऐसी शंका है कि मेरे प्रतिशत कम है और मैं आरएस नहीं कर पाऊँगा, तो उसको ऐसी शंकाओं को निकाल देना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सभी को आरएस की तैयारी करनी चाहिए। हाँ, आपको अपनी पृष्ठभूमि देखनी चाहिए कि पहले आपके लिए क्या चीज़ ज़रूरी है, उसके बाद आप लोग चीज़ें तय कर सकते हो। वो सारी चीज़ें आपको ही तय करनी होती है। आपकी पारिवारिक पृष्ठभूमि क्या है, सामाजिक पृष्ठभूमि क्या है, आपको पहले किस चीज़ की ज़्यादा आवश्यकता है, नौकरी की ज़रूरत है या पहले सीधा ही आरएस बनना है, वो सब कुछ आपके ऊपर निर्भर करता है, ठीक है। तो पहली चीज़। दूसरा आता है आपके पारिवारिक पृष्ठभूमि। यहाँ पे समस्या आती है। सबसे पहली तो आती है सामाजिक, जो मिडिल क्लास के ग्राम गांव के है या शहर के हैं, उनके पीछे उन्हीं के आसपास के लोग पड़ जाते हैं। जब वो तैयारी शुरू करते हैं, पीछे ही नहीं छोड़ते हैं, आपके बनने के बाद भी नहीं छोड़ते हैं, ठीक है। इसी में लगे रहते हैं उस आदमी को डिफेम करने में, उसको कैसे नीचे दिखाना, क्योंकि वो तो जीवन में कुछ कर नहीं पाए, ना उनके बच्चे कुछ कर पाए, ठीक है। तो फिर वो आपको भी करने नहीं देना चाहते। और हमारे सब चारों तरफ ऐसा ही एक नेगेटिव जो है नकारात्मक माहौल आप लोगों को मिलता है। लेकिन ये जो नकारात्मक माहौल है यही आप लोगों की ऊर्जा का काम करता है, ठीक है ना। कहते हैं ना कि अगर कोई आपकी तरफ ईंटें फेंक रहा है, पत्थर फेंक रहा है, तो तुम उसको जोड़कर अपना घर बना लो, ठीक है ना। तो आपको अपनी जो इमारत है वो ऐसे ही बनानी है। ये ऐसे ही लोग आपको मोटिवेट करते हैं। अगर ये नहीं होते तो आप कुछ शायद ही नहीं कुछ कर पाओ, ठीक है ना। मैंने मेरे जीवन में ऐसे लोगों ने ही मुझे प्रेरणा दी, चारों तरफ ऐसे ही लोग मिले, ठीक है। और इन लोगों ने मुझे बिल्कुल चैन से नहीं बैठने दिया कि भाई मेहनत करो, क्योंकि ये लोग नहीं तो आप लोगों को जीने नहीं देंगे। तो ये हर व्यक्ति को इन समस्याओं का सामना करना पड़ता है जो पिछड़ी पृष्ठभूमि से आता है या ग्रामीण क्षेत्रों से आता है, या जहाँ पे सामाजिक जो पैरामीटर है वो आपके कमज़ोर है, तो उन व्यक्तियों को इन चीज़ों से तो जूझना ही पड़ता है। चाहे आपके रिश्तेदार हो, नातेदार हो, सारे लोग जो है फिर इसी तरह का माहौल बनाते हैं। आपके माता पिता, भाई बहन, ठीक है, या जो आपका बिल्कुल ही जो हितैषी है उनको छोड़कर, ठीक है, किसी को इन चीज़ों से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि करना आप ही को है। तो पहले चीज़ तो आप लोगों को इन ये ये जो बाधाएं हैं, ठीक है ना, ये आपके सभी के सभी को झेलनी पड़ती है। आप कुछ करोगे तो भी नहीं करोगे तो भी, ठीक है। तो इसका, इसको एल के के बोलते हैं, इसका शिकार नहीं होना है। लोग क्या कहेंगे, ठीक है, लोगों का काम है कहना, तो लोग कहते ही हैं, ठीक है। उनका जीवन इसी से चलता है, उनके जीवन में यही मनोरंजन है कि दूसरों के बारे में कुछ न कुछ कहना, ठीक है। तो इन चीज़ों में आप लोगों को नहीं उलझना है, अपना टारगेट सेट करो, ज़्यादा लोगों को बताने की भी ज़रूरत नहीं है, ढिंडोरा पीटने की ज़रूरत नहीं है, अपना काम करो। और क्योंकि नौकरी तो आप ही करोगे, आप ही के काम आएगी। एसडीएम बनोगे तो सबसे पहले तो आप अपने परिवार या खुद के लिए हो, फिर उसके बाद जो आपकी उत्तरदायित्व है, रेस्पॉन्सिबिलिटी, वो आप पूरी करोगे। लोगों के लिए आप थोड़ी ना बन रहे हो जो आप सभी को न्योता दे रहे हो बोल बोल के कि मैं ये तैयारी कर रहा हूँ, वो कर रहा हूँ, तो फिर वहाँ तो आप खुद ही अपने रास्ते में बाधाएं पैदा कर रहे हो। तो वो आपको इन चीज़ों से बचना चाहिए। दूसरा जो है आपके आर्थिक पृष्ठभूमि, कई बार जो है परिवार की आर्थिक पृष्ठभूमि सही नहीं होती है, ठीक है। तो मेरा ये मानना है कि इन चीज़ों का ज़्यादा आपके फ़र्क नहीं पड़ता है। क्यों नहीं पड़ता है? क्योंकि अगर आप में हिम्मत है, जोश है, तो आप कहीं से कहीं रास्ता ज़रूर निकाल लोगे। आप कोई पहले छोटी मोटी नौकरी हासिल कर लोगे और फिर आप जो है इसमें लगोगे, आप मंजिल तक पहुंच जाओगे। ये बाधाएं जो है प्रतिभाओं को सिर्फ डिले कर सकती है, रोक नहीं सकती। इसलिए इन चीज़ों को बिल्कुल अपने ऊपर हावी मत होने दो। न अपने आप को लाचार दिखाना है कि अरे मेरे तो ऐसे था, वो तो आप ये है कि अंगूर खट्टे वाली बात हो गई, आप अपनी कमजोरियों को छुपा रहे हो, सिर्फ आप ये जताना चाह रहे हो कि अच्छा ये है, मेरे पैसे होते तो मैं कुछ कर लेता, मैं कोचिंग कर लेता। कोचिंग बहुत ही कम लोग करते हैं जो सेलेक्ट होते हैं, ठीक है। हम लोगों ने कहीं कोचिंग नहीं की, कोचिंग करने भी गए थे तो कहीं पर भी संतुष्टि नहीं मिली, क्योंकि कोचिंगों में अधिकतर तो वही होते हैं जिन्होंने सफलता जिनको मिली नहीं और वो कोचिंग चला रहे हैं, तो वो तो आपको सिर्फ फेल होने के रास्ते बता सकते हैं, पास होने के थोड़ी ना बताएंगे। तो ज़रूरी नहीं है कि आपको कोचिंग मिले, गाइडेंस भी बहुत मायने रखता है। अगर सही तरीके से आपको मिल जाता है तो वो भी आपको एग्ज़ाम क्लियर करवा सकता है। इसलिए आप ये मत सोचो कि मेरे पास 5 लाख रुपए होते, 10 लाख होते, मैं कोचिंग करता तो ही मैं आरएस बन पाता, ऐसा बिल्कुल नहीं है। सेल्फ स्टडी से आज भी 60 से 70% लोग एग्ज़ाम क्लियर करते हैं, ठीक है ना। हम लोगों ने ये जो क्लास शुरू की है उसका मेन उद्देश्य ये है कि बच्चों को इस तरह से इन समस्याओं का सामना ना करना पड़े। घर बैठे तैयारी करो, ऑनलाइन सब चीज़ें मिल रही है आज के टाइम में, ठीक है ना। जो आपको आपकी जहाँ पे लगता है कि हाँ ये सही पढ़ा रहा है, पढ़ाया हुआ एग्जाम में आ रहा है, ठीक है, अप्रोच सही है, फिर वो आप चीज़ देख लो, क्योंकि आजकल यूट्यूब पे इतनी सारी चीज़ें अवेलेबल है, आप कहीं पर भी देख सकते हो, फिर अपना आप निर्णय कर सकते हो। कहीं पर भी भेड़ चाल का हिस्सा बनने की आप, आप लोगों को आवश्यकता नहीं है। तो आर्थिक पृष्ठभूमि भी कोई बड़ी बाधा नहीं है, ठीक है। मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं जिनके पास बिल्कुल भी कुछ भी नहीं था, लेकिन सेलेक्ट हुए हैं आपके, ठीक है ना। तो आप इस चीज़ को भूल ही जाओ। फिर आपके आता है भौगोलिक भौगोलिक का क्या मतलब है? भौगोलिक का ये मतलब है आप बहुत रिमोट एरिया में हो, बांसवाड़ा में हो, ठीक है, या उधर जैसलमेर, बाड़मेर, जालौर में बैठे हो, आप लोगों को लगता है कि हम कैसे, कि भाई इतने पिछड़े क्षेत्र में हम रह रहे हैं, बैकवर्ड एरिया है, ठीक है, कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है, ठीक है ना, वो कोई बात है नहीं है। आपने अगर सोच लिया, आपको पता है कि एग्ज़ाम का ये पैटर्न है, ऐसे प्रश्न आते हैं और मैं पढ़ने में ठीक हूँ, तो आप कहीं से भी कर सकते हो इस चीज़ को क्लियर, ठीक है ना। तो ये जो कई मन गढ़ंत जो बाधाएं हम खुद बना लेते हैं, वो वो किस लिए? क्योंकि आप मान लीजिए किसी सीनियर के पास गए और उसने कहा कि मैं तो भाई इसलिए फेल हो गया था, अरे हम तो बहुत दूर के रहने वाले हैं, कहाँ हैं, माहौल ही नहीं मिला, या पैसे नहीं थे, या ऐसे पिछड़े लोग हैं उनके बीच में पैदा हुए, कहाँ क्या ही करेंगे। तो ये सब उन लोगों के बहाने हैं, अपनी असफलता का जो आपके दोष है वो लोग दूसरी चीज़ों पर मंड रहे, बस इतना ही है। और उसका नुकसान ये हो रहा है कि जो आगे जो लोग कुछ कर सकते हैं उनको भी वो उल्टा ज्ञान देकर रोकने की कोशिश करें। तो इन सब चीज़ों को आप लोग अपनी लाइफ से हटा दो बिल्कुल, ठीक है ना। तो ये ये भी ज़्यादा आपकी, ये तो उल्टे जो चैलेंज है, चुनौतियाँ, ये तो आपको इंस्पायर करती है चीज़ें कुछ करने के लिए, ठीक है। ये रुकावटें नहीं है, जिसने कुछ करने के लिए ठान लिया है ना तो फिर उनको ये छोटी मोटी चीज़ें नहीं रोक सकती, फिर तो वो करेगा ही, ठीक है ना, फिर उस होने को नहीं टाल सकते। तो ये तो आपको चीज़ें यहाँ पे ध्यान रखनी है। फिर आता है भटकाव। अब मान लीजिए कोई इसी तरह का जो ग्रामीण पृष्ठभूमि का विद्यार्थी है या ऐसी जो आपके ग्रामीण क्षेत्रों में रहा है, वो सिटी में आता है, शहर में क्लास ज्वाइन करने, कोचिंग वगैरह। अब उसके सामने खूब सारी दुविधाएं आती है। पहली चीज़ तो यह है कि वो उसको ये कोई नहीं बताने वाला होता है कि पढ़ना क्या है, कैसे करना है, एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है, कैसे लिखना होता है। वो सिर्फ कोचिंगों में एडमिशन लेता है, वहीं पे रहता है, आसपास भी वैसे ही लोग रहते हैं, चीज़ें पूरी करके निकल जाता है। फिर उसके बाद तीन चार साल में उसका कहीं सेकंड ग्रेड रीट पटवारी में हो जाता है तो वो खुश हो लेता है कि अच्छा मेरे कोचिंग काम आई। पर ऐसा है नहीं, क्योंकि भैया आप आए किस लिए थे? आरएस की तैयारी करने के लिए आए थे, न कि रीट पटवारी की तैयारी करने आए थे, ठीक है। तो आपका टारगेट तो वो था, लेकिन वो ठीक है, एक सांत्वना पुरस्कार जो है वो आपके लेकर खुश रहता है, ठीक है। तो वहाँ पे ये चीज़ें आपको बहुत सारी देखने को पड़ती है। फिर लाइब्रेरी में ज्वाइन करनी कि नहीं करनी है, आजकल भीड़ जो है लाइब्रेरी में आप लोग देखते हो, लोगों ने घर पे पढ़ना ही छोड़ दिया, जबकि घर पे आपके आसानी से पढ़ाई हो सकती थी, आपने जब मर्जी आई सो लिए, फिर पढ़ लिए, बैठ लिए, ठीक है ना। तो आप वो चीज़ भी कर सकते हो। लाइब्रेरी का मैं कोई विरोध नहीं कर रहा हूँ, हाँ लाइब्रेरी में आपकी पढ़ाई के लिए ही जाते हो आप एक ही टारगेट लेके, फिर बाकी चीज़ें नहीं करने जाते हो, इधर उधर घूमने, वहाँ सिगरेटें फूंकने, बाहर चाय की थड़ी बैठ रहे हैं, पोहे खा रहे हैं, लाइब्रेरी सिर्फ ज्वाइन ही कर रखी है, तो फिर पढ़ाई नहीं होगी, ठीक है। उसके लिए आपको फिर पढ़ने के उद्देश्य से ही अगर आपने लाइब्रेरी ज्वाइन की है तो ये आपका वो काम सफल होगा, नहीं तो नहीं होगा, ठीक है। फिर जो ये बंदा जब आता है आपके, तो फिर उसको और भी खूब सारी चीज़ें, ठीक है, मॉल में घूम रहा होता है, इधर उधर सारी चकाचौंध देखता है शहर की, तो अपना जो मूल उद्देश्य है उसको वो छोड़ देता है और बाकी चीज़ों में लग जाता है। चार से पाँच साल इसी तरह ख़राब कर लेता है, क्योंकि दो ढाई साल तो कोचिंग ले बैठती है उसके, और बाकी उसके बाद वो खुद ही अपना नुकसान करके और फिर घर जाता है। और उसके रहने का जो खर्चा है, जयपुर जैसे शहर में मान लीजिए कि दस हज़ार रुपये तो लगभग खाने पीने के दस से बारह पड़ते ही है उसके, तो आप ये मान के चलो कि वो पाँच साल में छः सात लाख रुपए घर वालों को नीचे दे के और फिर निकलता है, और फिर उसकी क्लास वगैरह तो इतना, और फिर उसका परिणाम क्या है, जीरो है, ठीक है ना। तो फिर ऐसी चीज़ें अपने को करनी क्यों है, ठीक है। तो इस तरीके से तरीके से आपको चीज़ों में नहीं पड़ना है। जिस टारगेट के लिए आए हो बिल्कुल उसको अचीव करो और फिर उसको पूरा करके आप जाओ। तो ये इन बाधाओं से जब आप बच जाओगे तो फिर आपकी चीज़ें बिल्कुल सही होगी। फिर आप जिस टारगेट, जिस उद्देश्य को लेकर आए हो उसमें शत प्रतिशत सफलता मिलेगी आपके, ठीक है ना। तो ये सारी बातें आपको करनी है। तो इन चीज़ों में नहीं पड़ना, आपके फ़ोन वगैरह इनका ज़्यादा प्रयोग नहीं करना है, सिर्फ स्टडी के लिए आपको जहाँ ज़रूरत है वहाँ पे आप करो। दो तीन साल ढंग से मेहनत कर लो तो आपको चीज़ें जो है मिल सकती है, क्लियर है ना। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी। तो इस तरह की जो इन सब समस्याओं से बचना चाहिए। फिर है आत्मविश्वास। अब दो चीज़ें होती है, जैसे मान लीजिए कि जिसने बिल्कुल कभी चीज़ें देखी नहीं, या जैसे ही उसको एक्सपोजर मिलता है, तीन चार चीज़ें वो आपके पढ़ लेता है जीके की, तो फिर अपना ज्ञान बघारना शुरू कर देता है, तो वो होता है अति आत्मविश्वास। तो फिर वो नई चीज़ें ग्रहण नहीं कर पाता, और ये भी कई बार देखने को मिलती है, ठीक है। चार चीज़ें क्या पढ़ ली, ठीक है, हर जगह उस ज्ञान को आपके बताने की जो एक मन में भावना आती है वो चीज़ उसके शिकार हो जाते हैं। मेरे तो प्रीलिम्स में इतने आ रहे हैं, एक सौ तीस आ रहे हैं। अरे तो तुम प्रीलिम्स क्लियर करने के लिए नहीं आए थे, तुम तो सिलेक्शन लेने के लिए आए थे, ठीक है ना। तो कई लोग इसी में ही उलझ के रह जाते हैं, मैं तो प्री का मास्टर हूँ, मेंस मेरे से नहीं होता। तो मेंस तेरे से नहीं होता तो कर क्या रहा है भाई, फिर दूसरा काम कर। जब तुमने ही मान लिया कि मेरे से मेंस नहीं होता है और मैं प्री का मास्टर हूँ, अपने आप ही खुद को मास्टर घोषित कर लिया, एक सौ तीस नंबर आ गए, एक सौ चालीस आ गए, तो वो उसी का ही आपके स्पेशलिस्ट बन जाता है। तो इन चीज़ों में नहीं पड़ना, आपको चीज़ें बिल्कुल एग्ज़ाम ओरिएंटेड यानी कि रिजल्ट ओरिएंटेड तैयारी करनी है आप लोगों को, इस चीज़ को ध्यान रखना है। बिल्कुल अपने ऊपर ओवर कॉन्फिडेंस, अति आत्मविश्वास को हावी नहीं होने देना है। और या फिर वो हीन भावना से ग्रस्त रहता, बाकियों को देखता मुझे तो इंग्लिश नहीं आती, कैसे नंबर आएंगे, मुझे तो ऐसे बोलना ही नहीं आता, मेरी तो भाषा ही ऐसी है, ग्रामीण पृष्ठभूमि का हूँ तो मेरी बोलने में भी वही चीज़ें आ रही है, तो इससे क्या फ़र्क पड़ता है। वो आपके इंटरव्यू में ये थोड़ी नहीं देखेंगे आप कैसे बोल रहे हो। जो अब्दुल कलाम थे आपके, हमारे राष्ट्रपति के पद पर पहुँचे, साइंटिस्ट थे, उनकी जब बोलने की स्टाइल थी उसमें बिल्कुल साउथ इंडियन स्टाइल आती थी, तो इस वजह से थोड़े ना रोक लिया उनको कि आप साइंटिस्ट नहीं बन सकते हो। तो ये सारी चीज़ें तो सिर्फ मन के वहम है, इन चीज़ों से आप लोगों को बचना है, तो इनमें भी नहीं उलझना है, ठीक है। आपने अगर ठान लिया कि मुझे करना है, मैं लिख सकता हूँ, मैं जो भी पढ़ा हूँ वो आपके, मान लीजिए आपने कोई टॉपिक लिया, आपने उसको पढ़ा, फिर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखो, चाहे वो प्रीलिम्स के हो चाहे मेंस के हो, जब आप ये देख लोगे तब आपको लगेगा कि इसमें से तो मुझे आ रहा है, मिल रहा है, मेरी तैयारी सही है, तो फिर आप बन जाओगे, कोई नहीं रोक सकता फिर आपको। और अगर आपको लगता है कि मेरी तैयारी सही नहीं है, मैं जो पढ़ रहा हूँ उसमें से तो मुझे बीस या तीस प्रतिशत ही प्रश्न मिल रहे हैं, तो आप वापस चीज़ों को अपना ओरिएंटेशन चेंज करो और फिर वापस लगो। फिर आपको लगता है कि इस ऐसे भी नहीं हो रहा है तो सही गाइडेंस लो, और फिर भी नहीं हो रहा तो फिर आपको दूसरे फील्ड में जाना चाहिए, फिर आरएस की तैयारी नहीं करनी चाहिए, ठीक है ना। तो ये चीज़ें तो खुद को धोखा नहीं देना चाहिए, ठीक है ना। तो इस तरह की चीज़ें जो है वो रहती है। अपनी असफलता कई बार, जैसे मैंने कई लोग ऐसे भी देखे ग्रामीण पृष्ठभूमि के या मेरे आसपास के भी लोग थे जो आपके प्रीलिम्स हुआ नहीं, लेकिन सोशल मीडिया पे डाल रहे हैं मेंस देने के लिए जयपुर जा रहा हूँ, एग्ज़ाम सेंटर के बाहर भी घूमते हुए मिलेंगे, ठीक है ना। कुछ तो ऐसे जो सरकारी नौकरी में थे वो भी ऐसी हरकतें करते थे। तो आपको इन चीज़ों में नहीं उलझना, भाई आप असफल हुए तो अपना मूल्यांकन करना, ऐसे झूठ फैलाने से और इन चीज़ें को करने से क्या मिलेगा, उल्टा आप खुद का नुकसान कर रहे हो। इससे तो बढ़िया कि भाई मैं नहीं हुआ हूँ पास, अगली बार होऊंगा। सोशल मीडिया पे छापने की कहाँ ज़रूरत है कि मैं ये कर रहा हूँ, मैं मेंस देने के लिए जा रहा हूँ, अब इन बच्चों का भविष्य कौन संभालेगा। कई ऐसे आपके शिक्षक भी थे जो फ्री में फेल हो रखे थे, लेकिन सिर्फ दिखाने के लिए ऐसे आपके पोस्ट डाल रहे हैं कि मैं जयपुर जा रहा हूँ, अब इन बच्चों का मुझे क्या होगा, छोटे बच्चों का इनका कौन ध्यान रखेगा, अब मैं आरएस बन रहा हूँ। तो इन सारी चीज़ों से आप लोगों को बचना है, ये हरकतें बिल्कुल नहीं करनी है। आपका अगर नहीं हुआ है, घर पे बैठो और वापस जो है अपनी कमियों को देखो और तैयारी करो, सिलेक्शन होगा पक्का, ठीक है। तो ये सारी बातें जो है वो आपको ध्यान रखनी है। इसी तरीके से कई बार जो है मार्गदर्शन की भी कमी आती है, आपके गाइडेंस नहीं मिलता, सब चीज़ें हैं, पढ़ने में भी ठीक हो, अच्छे परसेंटेज भी बने हैं, सारी बातें हैं, लेकिन सही मार्गदर्शन नहीं है आपके।
इसकी कमी है। सही मार्गदर्शन का क्या मतलब है? सही मार्गदर्शन का ये मतलब है पढ़ना क्या है, क्या नहीं पढ़ना है, दोनों ही चीज़ ज़रूरी है, ठीक है। क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, ये दोनों ही जो है आपके लिए ज़रूरी है। फिर हमें अपना प्रस्तुतिकरण लिखना कैसे है, ठीक है, लिखा है उसको मूल्यांकन करने वाला सामने व्यक्ति कौन है, ठीक है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि उसका मूल्यांकन वही व्यक्ति कर रहा जो खुद आपके प्री क्लियर नहीं कर पाया है और वो आपका मूल्यांकन कर रहा है या आपके साथ वाला मूल्यांकन कर रहा है, तो फिर आप गलत हो, मार्गदर्शन आपका सही नहीं है। तो सही मार्गदर्शन का मतलब हुआ कि या तो जो यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है, जो लोगों ने कॉपियाँ चेक की है आरएस की, या जो पुराने लोग हैं, या तो आपको वो बताए कि भाई किस तरीके से लिखना है, या फिर जो आपके आसपास घर परिवार में जो भी सेलेक्ट हुए हैं, जो इस प्रोसेस से गुजरे उनसे पूछो ना आप, लोग बताने में कौन मना करेगा, तो आप वो चीज़ें जानो, ठीक है। या फिर आपने खुद नहीं एग्ज़ाम दिया है और आपके नंबर कम आए हैं तो आपको ही पता चल गया कि हाँ ऐसे लिखने से नहीं आते हैं, अब की बार चीज़ें ढंग से सुधारनी है, तो आप खुद ही अपने मार्गदर्शक बन सकते हो। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आपको करनी है, तो उससे चीज़ें आपके होती है। फिर प्रस्तुतिकरण को लेकर शंका, मैंने बताया कि ग्रामीण पृष्ठभूमि के जो विद्यार्थी है उनको लगता है हमारे तो गांव वाली टोन आती है, तो क्या हो गया आती है तो, ठीक है। तो इंटरव्यू में आपको इस वजह से नहीं रोकेंगे, नंबर कम नहीं देंगे, ठीक है। हाँ, आप जो एग्ज़ाम में लिखते हो, हिंदी मीडियम में हो, इंग्लिश के हो, तो वहाँ पे ग्रामर की मिस्टेक कम करो, ठीक है। आपकी लिखने की शैली अच्छी होनी चाहिए। दूसरी चीज़, राइटिंग को लेकर भी कई बार इश्यूज आते हैं कि मेरी तो राइटिंग ख़राब है, अरे सामने वाले को पढ़ने में आनी चाहिए, राइटिंग के कोई वहाँ पे मार्क्स नहीं मिलते हैं, ठीक है। आपने जो लिखा है और वो सामने वाले को पढ़ने में आ जाए काफ़ी है, बस इतना ही ध्यान रखना है, ठीक है। तो इसको भी आपको लेकर डरने की ज़रूरत नहीं है। तो मेरी कोशिश ये रही कि जो जो इश्यूज आ रहे हैं, जो मन में चीज़ें चलती रहती है, उन सब के बारे में आप लोगों को बताया। और मैं मीडियम को लेकर आप लोगों को फिर से कह रहा हूँ कि वो मीडियम रखो जिसकी मीडियम में आपको कोई भी किताब लैंग्वेज समझने में, किताब की भाषा समझने में आसानी हो और आप उसको समझ कर लिख सको। जो सूटेबल है वही रखो, आप लोगों के कहने से मत रखो कि इसका ये था, ठीक है, तो मैं भी ये रख लूँ, तो वैसा नहीं है। आपको कोई भी बुक, आप दो बुक ले लो, एक सेम ही बुक हिंदी में ले लो, एक इंग्लिश में ले लो, फिर आप उसको पढ़ो और पढ़ने के बाद उसको लिखो एक पेज में, जहाँ पे आपको लगता है कि मेरी फ्लुएंसी किस में सही आ रही है, वो मीडियम आपका है, ठीक है। तो इसमें आपको नहीं पढ़ना है कि मीडियम कौन सा रखना चाहिए। फिर आपके मुद्दा आता है कंटेंट का, ठीक है, कि मार्केट में स्टडी मटेरियल अवेलेबल है या नहीं है, है तो कैसा है, किस तरह का है, ठीक है। तो उसको परीक्षण करने का एक ही तरीका है, स्टडी मटेरियल आप लोगों को जो मिलेगा वो पुराना ही है, आजकल चल रहा है, पाँच पाँच साल से, ठीक है। तो आप देख लो पिछले साल के क्वेश्चन पेपर उसमें से मैच करके कि कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। अगर आपको लगता है कि बीस तीस परसेंटेज आ रहे हैं तो हटा दो उसको, क्योंकि इससे ज़्यादा तो आप कोई गाइड बुक पढ़ोगे तो भी मिल जाएंगे। और आपको लगता है कि हाँ पर्टिकुलर स्टडी मटेरियल से सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंटेज चीज़ें मिल रही है, तो फिर आपको उसको रखना चाहिए, उसको तैयार करना चाहिए। तो इन चीज़ों का भी आप लोगों को ध्यान देने की ज़रूरत है। तो ग्रामीण पृष्ठभूमि, चाहे अर्ध ग्रामीण पृष्ठभूमि हो या शहरी मध्यम क्लास वर्ग के विद्यार्थी हो, उन सबको इन सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है आरएस की तैयारी करते हैं तब। फिर मान लीजिए कि एक बार में नहीं होता है तो फिर इनको चिंता और होने लगती है, डिप्रेशन की स्थिति में भी कहीं चले जाते हैं, ठीक है। कईयों का दो दो बार तीन तीन बार नहीं होता है, इंटरव्यू तक जाके रह जाते हैं। तो आपको वहाँ पर ये चीज़ें करने की ज़रूरत है कि पहले तो खुद की कमियों को देखो कि भाई मैंने ये गलती की है। बाकी लोग आजकल क्योंकि आरटीआई में सबने अपनी बुकलेट आपके टेलीग्राम चैनल वगैरह पे डाल रखी है, तो आप देखो ना कि इसने ऐसा लिखा तो इसको नंबर दिए और मैंने ऐसा लिखा तो मुझे नंबर इतने कम मिले हैं, तो मेरी कोशिश रहेगी कि उस तरह का मैं चीज़ें लिखूं, प्रेजेंटेशन करूं, तो हो सकता है कि मेरे नंबर या मार्क्स जो है बढ़ जाए। तो आपको इन चीज़ों पर ध्यान देने की ज़रूरत है, बिल्कुल निराश होने की आवश्यकता नहीं है। साथ में कोई और काम कर लो जो आपके इसी एग्ज़ाम से ही रिलेटेड हो, ठीक है ना, और साथ में अपनी तैयारी करते जाओ, तो निराश होने की ज़रूरत नहीं है। उनको भी ढंग से वापस अपनी खुद का मूल्यांकन करके, ठीक है, सही गाइडेंस में वापस तैयारी करने की आवश्यकता है। तो आपको मंजिल जो है आपको निश्चित रूप से मिलती है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए फिर भी अगर आप लोगों को लग रहा है कि कुछ और इश्यूज जो है बच चुके हैं, मैंने उन पे डिस्कशन नहीं किया है, तो वो भी आप लोग मैसेज करके बता सकते हो, ठीक है ना, वीडियो के ऊपर या आप जहाँ पर भी जो हमारे व्हाट्सएप नंबर वगैरह उन पे, तो वहाँ पर भी आपको उन चीज़ों का समाधान करने का प्रयास करेंगे, ठीक है ना। बाकी जो भी मेन जो आपके दिक्कतें आती है वो मैंने आप लोगों को सारी बता दी कि ये ये चीज़ें हैं जिनको लेकर चीज़ें चलती रहती है। हाँ, कईयों को पता ही नहीं है वो अलग बात है, कईयों ने क्लास ज्वाइन कर ली, चल रहे हैं और उनको पूछोगे तो उनको लगेगा कोई दिक्कत नहीं है, तो उनके साथ तो सबसे ज़्यादा दिक्कत है कि अभी तक उनको ये पता ही नहीं है कि दिक्कत क्या आने वाली है, ठीक है ना। तो वो तो तभी पता चलेगा जब वो एग्ज़ाम देंगे, प्रीलिम्स देंगे, मेंस देंगे, तो उनके बाद उनको एहसास होगा, अभी उनको एहसास नहीं होगा, ठीक है ना। हाँ, जिन्होंने दिया है उनको इन सारी चीज़ों से आपके सामना करना पड़ता है, और कईयों ने नहीं दिया है तो उनको भी इन चीज़ों का सामना करना पड़ रहा है, तो वो ये चीज़ें अच्छी तरीके से जानते हैं। तो इस क्लास में उद्देश्य मेरा यही था कि आप लोगों को कुछ चीज़ें जो भी आ रही है दिमाग में उन सब चीज़ों को साइड में रखो, सिर्फ पढ़ाई पर ध्यान अगर रखोगे और आप सही तरीके से मेहनत करोगे तो ये सारी जो समस्या है ना ये बिल्कुल निर्मूल है, ठीक है ना, ये जीरो हो जाएगी आपके उसके आगे अगर आपने हिम्मत से काम लिया है तो। फिर इन चीज़ों पे आपको उलझने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। ये और हमारे यहाँ जो मार्गदर्शन है तो अपन आप लोगों के लिए फाउंडेशन प्रीलिम्स के बैच ये भी चला रहे हैं। आप घर बैठे बिल्कुल ऑफलाइन की तरह तैयारी कर सकते हो, डेली टेस्ट लेते हैं, वीकली टेस्ट लेते हैं, ठीक है ना। प्रीलिम्स मेंस के बैच 9 से शुरू हो रहे हैं आपके, और ये स्कॉलरशिप टेस्ट है ये 7 तारीख से शुरू हो रहा है आपके, एप्लीकेशन पे ही 5 बजे शुरू होगा। तो आप लोग अगर लगता है कि हम तैयारी कर सकते हैं ढंग से और सही मार्गदर्शन हमें आप लोगों को भरोसा है, तो आप लोग बिल्कुल इन चीज़ों को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। Thank you.